भगवान दत्तात्रेय ने यही संदेश दिया हमको कि उनके कई गुरु थे, बीस से ज़्यादा गुरु थे उन्होंने। तो उन्होंने गुरु का मतलब एक तो गुरु वो होता है जिससे दीक्षा ली जाती है। एक उन्होंने संदेश दिया कि कोई बड़ा नहीं होता, कोई छोटा नहीं होता, क्योंकि हम अहंकार कर लेते हैं कि मैं तो बहुत बड़ा हो गया, मैं उससे क्या सीखूं। और यही संदेश, यही घटनाएं हमें महर्षि वेदव्यास के पुत्र सुखमुनि, वो समझने लगा मैं बड़ा हूँ क्योंकि उसका पिता बड़ा था, तो राजा जनक तो बहुत छोटा है। तो इस प्रकार का भाव नहीं आना चाहिए। आप अगर बहुत अच्छे शिष्य हैं तभी आप एक अच्छे गुरु बन सकते हैं। अगर आप एक अच्छे स्टूडेंट हैं तभी आप एक अच्छे टीचर बन सकते हैं। तो हर किसी से सीखना है। You must learn from everyone. हर उसके अंदर कोई ना कोई संदेश होता है, क्योंकि मनुष्य का जो मन है वो दो ही प्रकार से काम करता है, या तो वो गुरु बनता है या वो शिष्य बनता है। जहां वो सिर्फ गुरु रह गया वहां उसकी लर्निंग प्रोसेस खत्म हो जाएगी, रुक जाएगी वहां पे, वहां he is putting a full stop. और जहां वो जिंदगी भर शिष्य रहा वहां जिंदगी भर उसका चेतना का स्तर ऊपर उठता रहेगा। जब तक कोई साधक है तो उसको भगवत कृपा मिलती रहेगी, और जिस दिन वो कहे भाई मैं पहुंच गया, उस दिन फुल स्टॉप हो जाएगा, उसका कॉन्शियसनेस उठनी बंद हो जाएगी। तो जब भी आपने जीवन में उठना है, हमेशा एक साधक बने रहो, हमेशा एक शिष्य बने रहो, क्योंकि कोई व्यक्ति कितना भी ऊंचा पहुंच जाए, उसका उससे भी ऊंचा कोई ना कोई गुरु बैठा होता है। और जब वो उस ऊंचाई तक पहुंच जाए तो भी वहां उससे ऊंचा एक गुरु बैठा होता है।
तो यही भगवान दत्त ने हमें संदेश दिया that learning is a continuous process. यहां तक कि उन्होंने चींटी को भी गुरु बनाया, यहां तक कि उन्होंने वैश्या को भी गुरु बनाया। अब आप बोलोगे बड़ा तुच्छ प्राणी है वैश्या, लेकिन वही संदेश भगवान दत्तात्रेय ने हमको दिया। भगवान दत्त जो हैं वो सिद्धों के गुरुओं के गुरु माने जाते हैं। अपार शक्ति और त्रिलोकी की शक्ति। त्रिलोकी जो है तीन शक्तियां, ब्रह्मा विष्णु महेश, ये सब धर्म में त्रिलोकी है। क्रिश्चियनिटी में इसको ट्रिनिटी बोलते हैं और धर्मों में इसके अलग अलग नाम हैं। तो परमात्मा की वो तीन शक्तियां, और तीन शक्तियां जब परम तत्व की इकट्ठी हुई तो गुरु तत्व में जो प्रवेश किया वो भगवान दत्त के रूप में किया। और भगवान दत्त ने यही संदेश दिया कि हमेशा सीखना, हमेशा सीखना। ये मत कह देना मैं गुरु हो गया, या कोई बोले मैं परम गुरु हो गया, या कोई बोले मैं महागुरु हो गया, या मैं ब्रह्म गुरु हो गया। ये सब नाम है, नाम छोड़ने पड़ेंगे और साधक बनना पड़ेगा। हम्बलनेस, क्योंकि अब इस इनिशिएशन के बाद और ज़्यादा शक्ति बढ़ जाएगी, और जो शक्ति बढ़े तो हम्बलनेस आनी चाहिए। You must become more and more humble, more and more simple. ऐसा हो जैसे बच्चे हो जाते हैं, लाइक ए स्मॉल चाइल्ड। बच्चे को भूख लगी तो खाना बोलेगा, सोना है तो सो जाएगा, कोई चाहिए चीज़ तो मांग लेगा, गोलमोल बात नहीं करेगा। तो इस तरीके से आपको बिल्कुल साधक बनना है। जैसे अब मैं उदाहरण देता हूँ, मैं आपसे बात कर रहा हूँ तो इस समय आपकी आंख खुली होनी चाहिए, और अगर इस समय मेरी बात करने पे कोई ऐसे ध्यान कर रहा है तो मेरा ख्याल तो वो ध्यान नहीं कर रहा। और जब ध्यान करने के लिए कहूँ तो आंख बंद होनी चाहिए, तब आंख नहीं खुली होनी चाहिए। तो you must become normal and natural, this is what very important. जैसे जैसे शक्ति आए तो उसको दिखाने के लिए कि मैं बड़ा शक्तिशाली हूँ, वो सब नहीं करना। You must become very very normal.